नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ सुनील चौहान। दर्शकों, आज हम आपको बताएंगे अपनी legal show में कि संपत्ति विवाद क्या है, कौन उत्तराधिकारी होता है, सेक्शंस कौन-कौन से लगते हैं और अगर बड़ा भाई छोटे भाई को अपनी प्रॉपर्टी देना चाहता है तो कानूनी अधिकार क्या होता है। कई बार ये देखा जाता है दर्शकों की वसीयत किसी के नाम से कर दी, उसके बाद वसीयत करने के बाद कानून का अधिकार, कानून में अधिकार किस प्रकार से है, किस प्रकार से आपको प्रॉपर्टी मिलती है। बहुत सी महत्वपूर्ण बातें आप लोगों को बताई जाएंगी जो संपत्ति विवाद से लेकर हैं। तो इन सारी बातों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ कड़कड़डूमा कोर्ट से एडवोकेट गर्वित विनायक जी हैं। स्वागत है सर। गर्वित विनायक जी आपको बताएंगे, समझाएंगे और सा-, बहुत सारे सवालों के जवाब देंगे जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के समय में देखा जाता है कि प्रॉपर्टी विवाद बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसी को लेकर हमने ये प्रोग्राम बनाया जिसमें बहुत सारे अहम पहलुओं पर चर्चा की जाएगी, जिससे आप लोग समझ सकेंगे कि प्रॉपर्टी में किस-किस तरह की परेशानी आती है जब बंटवारा होता है और परेशानी आने के बाद उनका निदान क्या होता है, किस प्रकार कानून आपकी मदद करता है और आप किस प्रकार से किसी की सहायता कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप एक छोटी सी रिपोर्ट देखिए। संपत्ति का अधिकार कानून में क्या है? मृतक व्यक्ति के प्रॉपर्टी में कौन-कौन उत्तराधिकारी होता है? उत्तराधिकारी का अधिकार कब से बनता है? वसीयत करने के बाद कानून में अधिकार क्या-क्या है? जिसके नाम वसीयत है क्या उसको संपत्ति मिल सकती है? वसीयत किस प्रकार से की जाती है? क्या कोरे कागज पर लिखने के बाद बंटवारा मान लिया जाता है? अगर परिवार में संपत्ति का बंटवारा आपसी रजामंदी से हो जाता तो क्या ये कानून की नजरों में मान्य है? अगर बड़ा भाई प्रॉपर्टी नहीं लेना चाहता, छोटे के नाम सारी करना चाहता है तो क्या करें? संपत्ति में किस-किस तरह के विवाद होते हैं? हमारे देश में प्रॉपर्टी की लड़ाई बहुत देखी जाती है। कई बार तो इसमें गोलियां तक चल जाती हैं और हत्याएं भी हो जाती हैं। संपत्ति विवाद मकान, दुकान, जमीन को लेकर बहुत देखे जाते हैं, जिसमें सालों मुकदमे चलते हैं, पुलिस को रिपोर्ट दी जाती है। कानून में प्रॉपर्टी विवाद को लेकर क्या-क्या कानून है, कौन से सेक्शन इसमें आते हैं, इन मसलों को किस प्रकार से कोर्ट में निपटारा किया जाता है और कोर्ट आपकी किस प्रकार की मदद करता है, कानून में आपके लिए क्या-क्या नियम है। अगर आपको जाननी है ये सारी बातें तो जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। प्रोग्रामिंग डेस्क से सुनील चौहान, CCN news, Delhi.
तो जैसा आपने रिपोर्ट में देखा और जानने की कोशिश की कि संपत्ति विवाद बहुत ज़्यादा देखा जाता है। कई बार तो बड़ी-बड़ी दुर्घटनाएं भी हो जाती हैं, परिवारों में लड़ाइयाँ हो जाती हैं, भाई बहन में नहीं बनती है संपत्ति को लेकर और हर कोई कोर्ट के चक्कर काटता है। तो आज का प्रोग्राम आप लोगों के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। अगर किसी के साथ ऐसी परेशानी है तो इस प्रोग्राम के माध्यम से ठीक हो सकती है, उनके सवाल के जवाब दिए जा सकते हैं। दर्शकों, अगर आपको कोई भी सवाल आपको भेजना है, अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमको ईमेल भी कर सकते हैं और आने वाले अगले सेगमेंट में आपकी इस परेशानी को हम ज़रूर ज़रूर उठाएंगे। तो आप कॉल कर सकते हैं और ईमेल भी कर सकते हैं। अ, सर, आज हमने आपको आमंत्रित किया और देखते हैं कि बहुत सारे लोग संपत्ति विवाद को लेकर घर में आपस में झगड़े होते रहते हैं और भाई बहन की नहीं बनती है, भाई भाई की नहीं बनती है, बाप बेटे की नहीं बनती, माँ की भी नहीं बनती है। तो इस प्रोग्राम के माध्यम से आज हम अहम पहलुओं पर चर्चा करेंगे और दर्शकों को बताएंगे कि संपत्ति विवाद में किस किस प्रकार की परेशानियां आती हैं, उनके निदान क्या है, कानून आपकी किस प्रकार से मदद कर सकता है। पहला सवाल मैं आपसे ये करना चाहता हूं कि संपत्ति विवाद में कानून का अधिकार क्या-क्या है और मृतक के मर जाने के बाद संपत्ति का उत्तराधिकारी कौन होता है।
लॉ ऑफ पार्टीशन, एक मृतक के जाने के बाद उसकी प्रॉपर्टी में किसका हक बनता है, कब बनता है और कितना बनता है, यह सब जानने के लिए पहले ये देखना है कि वह मृतक आदमी क्या विल छोड़ के गया है या नहीं छोड़ के गया। अगर विल छोड़ के गया है तो जिसका नाम बेनिफिशियरी की लिस्ट में लिखा है उसने विल में, तो वह व्यक्ति उसकी प्रॉपर्टी का उत्तराधिकारी और मालिक माना जाएगा। तो कोई भी व्यक्ति दो तरीके से प्रॉपर्टी छोड़ के जाता है, या तो टेस्टामेंट्री या फिर ही डाइज इंटेस्टेट। जहाँ टेस्टामेंट्री वर्ड आ गया, कोई कागज़ छोड़ के गया है, विल छोड़ के गया है, या फिर जब जाने से पहले ही वो डिस्पोज ऑफ करके गया प्रॉपर्टी, वहाँ डिस्प्यूट के चांसेस कम होते हैं। लेकिन जहाँ वह इंटेस्टेट जाता है वहाँ असली विवाद शुरू होता है। वहाँ देखने वाली बात यह है कि उसके कितने वारिस मौजूद हैं। वह वारिस बेसिकली उस प्रॉपर्टी में अगर कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी है, ज़मीन है, तो उसमें यह देखा जाता है कि उसका कितना हक बनता है, और वह देख, चेक करने के लिए पहले ये देखना होगा कि कितने वारिस मौजूद हैं।
बिल्कुल, सब कुछ चेक किया जाता है कि कितने वारिस मौजूद हैं, किस प्रकार की प्रॉपर्टी है, क्या-क्या है। असल कानून में प्रॉपर्टी को रिकग्नाइज करने का तरीका क्या है, किस किस तरह की प्रॉपर्टी रिकग्नाइज की जाती है?
प्रॉपर्टी दो तरीके के भाग में डिवाइडेड है। एक तो है एंसेस्ट्रल और दूसरी है सेल्फ एक्वायर्ड। एक व्यक्ति दो तरीके से प्रॉपर्टी का मालिक बनता है, ठीक है। या तो वह खुद खरीदेगा जिसे सेल्फ एक्वायर्ड कहते हैं, या फिर उसकी प्रॉपर्टी उसके की उस मृतक व्यक्ति के भी पैतृक संपत्ति रही जिसे एंसेस्ट्रल कहा जा सकता है, या फिर जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी या फिर हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली प्रॉपर्टी भी कहा जा सकता है।
बिल्कुल आपने बताया कि कानून दो तरह की प्रॉपर्टी बताता है और उसको लेकर हिसाब किया जाता है। उन प्रॉपर्टी में अधिकार कब से मिलता है, कब से माना जा सकता है?
एक व्यक्ति का प्रॉपर्टी में हक, अपने पैतृक प्रॉपर्टी में हक, उसके बाय बर्थ ही लेगेसी स्टार्ट हो जाती है। जिस समय उसने बर्थ लिया उसकी लेगेसी स्टार्ट हो गई। लेकिन पार्टीशन क्लेम वो तभी कर सकता है जब वह व्यक्ति जो कि ओनर था वह ख़त्म हो जाता है, मर जाता है। सिर्फ उसी समय उस प्रॉपर्टी में जिसमें वो लेगेसी उसकी स्टार्ट हुई वो मांग सकता है जब वह व्यक्ति मर जाएगा। उसके बाद वो राइट टू पार्टीशन स्टार्ट होती है।
बिल्कुल आपने कहा कि सर जब वो व्यक्ति मर जाता है उसके बाद पार्टीशन स्टार्ट होती है। अब मैं आपसे जानना चाहता हूँ सर, कई बार ये देखा जाता है कि लोग वसीयत प्रॉपर्टी का कर देते हैं और कहते हैं कि मेरे मरने के बाद बस इस प्रॉपर्टी पर अधिकार इस बेटे का है, इस बेटी का है या फला इंसान का है। तो अगर वसीयत की हुई प्रॉपर्टी कानून में किस प्रकार से मिलती है? अगर कोई माँ अपने बेटे को वसीयत कर गई प्रॉपर्टी की और माँ के गुजर जाने के बाद बेटा कानून में जाकर किस प्रकार से अपनी उस प्रॉपर्टी को ले सकता है, अपने नाम करा सकता है, इसका प्रोसेस क्या होता है?
Will, law of will Indian succession act में लिखा हुआ है। कोई भी व्यक्ति अपनी इच्छा के अनुसार अपने जाने के बाद अपनी प्रॉपर्टी के साथ क्या करना चाहता है वह अपनी विल में लिख सकता है, और उस विल के जरिए जिसको भी वो बेनिफिशियरी बनाता है वह उस प्रॉपर्टी का ओनर बन जाता है। उस विल के बेसिस पे जो बेनिफिशियरी है वह कॉम्पिटेंट अथॉरिटी में जाके अपने नाम म्यूटेशन भी करवा सकता है, अपने आप प्रोबेट भी ले सकता है। अगर कोई डिस्प्यूट बाई चांस कोई डिस्प्यूट उठाता है, कोई और legal एयर डिस्प्यूट उठाता है, तो वह प्रोबेट की पिटीशन दाखिल करके अपने अपना अधिकार सिद्ध भी कर सकता है।
बिल्कुल आपने कहा कि अपना अधिकार सिद्ध कर सकता है। सर एक सवाल मैं आपसे और पूछना चाहता हूँ कि अगर कोई प्रॉपर्टी का वसीयत करना चाहता है तो वसीयत करने का तरीका क्या है?
इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट सेक्शन 17 वह कहता है एक साधारण पेपर पे भी विल की जा सकती है। Will is not a mandatorily registerable document. Registration कराने की ज़रूरत विल में नहीं है, लेकिन हमारी एडवाइस हमेशा यही रहती है कि उसे रजिस्टर कराना चाहिए और वह रजिस्ट्रेशन होने के बाद एटलीस्ट एक इशू ख़त्म हो जाता है कि वह व्यक्ति मेंटली साउंड था या नहीं विल करने के दौरान। तो इस इशू पे केस स्टार्ट होने से पहले ही ख़त्म हो जाता है।
बिल्कुल, मतलब अगर हो सके तो आपने कहा कि रजिस्टर्ड होना चाहिए, तो यही होता है क्योंकि आगे चल के उसमें अड़चनें नहीं आती हैं।
जी, एडवाइजेबल यही है।
लेकिन सर कई बार ये देखा जाता है जैसे दो बेटे हैं और किसी पिता ने या माँ ने एक बेटे के नाम वसीयत कर दी, उसको प्रॉपर्टी मिलने का अधिकार ऐसा आपने बता दिया, लेकिन जिसके नाम वसीयत नहीं है, हक तो उसका भी था, तो वो क्या बिना वसीयत के अपनी प्रॉपर्टी को पाने के लिए कानून में कुछ प्रावधान है, और अगर कोई ऐसा करना चाहता है तो उनको क्या स्टेप्स उठाने चाहिए?
देखिए, वैसे तो जैसे ही विल कर दी और वह व्यक्ति जिसने विल की, जो प्रॉपर्टी का ओनर था वह ख़त्म हो जाता है, विल एग्जिस्टेंस में आ जाती है, विल इन फोर्स आ जाती है। तो जिसके फेवर में विल की वह व्यक्ति मालिक भी हो गया। तो जो भाई या फिर जो अदर legal हेयर ये कहता है कि मेरा भी हक था, वह केस तो दाखिल कर सकता है, लेकिन जीतने के चांसेस बहुत मिनिमम रह जाते हैं। विल का बेसिकली मतलब ही यही है कि मेरी क्या चाह है उस प्रॉपर्टी को लेके।
बिल्कुल, तो मतलब विल का बहुत रोल होता है प्रॉपर्टी लेने के लिए। और सर मैं अब आपसे कुछ एग्जाम्पल्स के तौर पर सवाल करना चाहता हूँ जो हमारे पास आए हैं और लोगों की क्वेरीज भी हैं। और सर एक माँ के दो बेटे थे और माँ की छोटे वाले बेटे से नहीं बनती थी और बड़े वाले बेटे से बनती थी, तो छोटे वाले बेटे ने प्लेन पेपर पे लिख दिया और कि माँ को कि मुझे इस मकान में कोई हिस्सा नहीं चाहिए। छः महीने बाद आया और उस मकान में कहने लगा मुझे किचन बनानी है अपनी फैमिली के लिए, और माँ ने कहा कि आपने प्लेन पेपर पर लिख दिया था कि मुझे इस प्रॉपर्टी में कोई भी पार्ट नहीं चाहिए, लेकिन आप मांग रहे हैं, तो क्या प्लेन पेपर पर लिखी हुई चीज़ को तस्दीक माना जाता है कानून में, और उस बेटे के राइट्स क्या हैं, माँ क्या कर सकती है अगर ऐसे सिनेरियो कहीं बन रहे हैं तो कानून में प्रावधान क्या है?
देखिए, अगर वह लड़का अपनी लिख के देता है कि मैं इस प्रॉपर्टी में कोई भी शेयर क्लेम नहीं करूँगा, मगर उस डॉक्यूमेंट को रजिस्टर नहीं कराया जाता, तो सेक्शन 17 इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत वह डॉक्यूमेंट से कोई राइट या टाइटल नहीं ट्रांसफ़र होता।
सेक्शन 17 इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट बहुत क्लियर है, जो कहता है कोई भी राइट टाइटल इंटरेस्ट अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी में ट्रांसफ़र करना है तो वह सिर्फ और सिर्फ एक रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट के ज़रिए ही होगा। तो इसलिए वह व्यक्ति छः महीने बाद अगर आता है तो वह अपना राइट, अपना राइट टू पार्टीशन भी मांग सकता है।
मतलब अगर प्लेन पे आपने कहा कि सबसे बड़ी बात है कि जब भी कोई आ, मतलब क्लैरिफिकेशन हो या डिवाइड कोई प्रॉपर्टी का हो तो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स पर होना चाहिए, वो मान्य होता है, प्लेन पेपर पर उतना मान्य नहीं होता है। और अगर छः महीने भी आता है या साल भर भी आता है तो उस प्रॉपर्टी पर उसका अधिकार होता है। अब सर मैं आपसे जानना चाहता हूँ थोड़ा प्रॉपर्टी सेटलमेंट को लेकर। चार भाई बहन हैं, दो भाई हैं और दो बहन हैं। एक फ्लोर, एक बिल्डिंग है जो चार फ्लोर की है। घर में बैठकर आपस में सब लोगों ने डिस्कशन कर लिया कि इस फ्लोर पे आपको रहना है, इस फ्लोर पर आपको रहना है, इस पर आपको रहना है। चारों लोगों ने अपनी प्रॉपर्टी को बांट लिया। इन फ्यूचर में जाकर किसी कोई परेशानी होती है तो क्या वो दावा ठोक सकता है कि ये फ्लोर हमको मिलना चाहिए, इस फ्लोर पे मिलने से ज़्यादा हमको है, इसकी कॉस्ट मार्केट में ज़्यादा है, क्योंकि पहले तो फैमिली सेटलमेंट हो गया था। इन फ्यूचर में जाकर अगर किसी का प्लान बदलता है तो क्या होता है? अगर ऐसे सिनेरियोज हैं तो क्या कुछ आप कहना चाहते हैं?
सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, कॉलेज की जजमेंट, उसमें फैमिली सेटलमेंट को बहुत ही अच्छे तरीके से रिकग्नाइज़ किया गया है। फैमिली सेटलमेंट बेसिकली आपकी प्री एग्जिस्टिंग राइट्स को डिफाइन करता है, ठीक है, कि आपकी प्री एग्जिस्टिंग राइट थी उस प्रॉपर्टी में, कोई आपने ट्रांसफ़र नहीं किया, इसीलिए उस डॉक्यूमेंट को इनफैक्ट रजिस्टर कराने की भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं फिर वही कहूँगा, एडवाइजेबल यही होता है कि रजिस्टर कराना चाहिए। बट इवन then अगर फैमिली सेटलमेंट के ज़रिए चार फ्लोर्स अपने अपने रिकग्नाइज़ कर लिए गए हैं तो वह मान्य है, और कोई पार्टी अगर चाहे चैलेंज करना तो चैलेंज तो कर सकती है, लेकिन फिर वही बात है, उसे सक्सीड होने के चांसेस लिमिटेड है।
बिल्कुल, मतलब आप कहना चाहते हैं कि फैमिली सेटलमेंट है लेकिन चैलेंज आप कर सकते हो, लेकिन सक्सीड होने के चांसेस नहीं है। तो सेटलमेंट से फैमिली सेटलमेंट कई बार ये देखा जाता है कि पहले फैमिली सेटलमेंट से लोग एग्रीड थे, लेकिन 10 साल बाद, 5 साल बाद कुछ मंशा ऐसी बदली कि वो बाद में जाकर प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है। आ, सर मैं अगला सवाल आपसे ये करना चाहता हूँ, कई बार ये देखा जाता है कि दो भाई हैं और एक बिल्डिंग है उसके दो पार्ट हैं, बड़ा भाई बहुत संपन्न है या छोटा भाई बहुत संपन्न है, किसी एक भाई के पास थोड़ी सी क्राइसिस है, तो बड़ा भाई चाहता है कि इस प्रॉपर्टी को मैं पूरा छोड़ दूंगा, मैं दूसरा मकान खरीदता हूँ, वहाँ सेटल्ड हो रहा हूँ। तो इस प्रकार से अगर बड़ा भाई करता है तो किस प्रकार से प्रॉपर्टी को छोड़ सकता है, कानून में प्रावधान क्या है? और अगर छोड़ दिया और 20 साल बाद, 10 साल बाद जाके वो मन बदलता है, अगर वो फिर प्रॉपर्टी को लेना चाहे तो किस तरह के प्रावधान निकलते हैं?
एक प्रॉपर्टी में जिस तरह दो भाइयों की बात की गई है यहाँ पर, अगर बड़ा भाई अपने छोटे भाई के फेवर में अपना शेयर रिलीज़ करता है तो वह रिलिंक्विशमेंट डीड, एक रजिस्टर्ड रिलिंक्विशमेंट डीड के ज़रिए अपना शेयर छोड़ सकता है। और उसमें जैसे ही वो अपना शेयर अपने छोटे भाई के फेवर में छोड़ता है तो बेसिकली मतलब ये है कि वह कभी दोबारा क्लेम नहीं कर सकता। वह एक रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है, जैसा हमने पहले बात की थी सेक्शन 17 इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट, उसके तहत वह रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट यानी कि रजिस्टर्ड रिलिंक्विशमेंट डीड के ज़रिए अपना शेयर अपने भाई के फेवर में छोड़ रहा है और वह दोबारा क्लेम नहीं कर सकता। जहाँ तक रही केस दाखिल करने की बात, मैं फिर से वही चीज़ कहूँगा, केस दाखिल तो कर सकता है, लेकिन क्योंकि वह एक रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है, रजिस्टर्ड ट्रांसफ़र डीड मानी जाएगी कि वह प्रॉपर्टी, वह शेयर उसके छोटे भाई के फेवर में ट्रांसफ़र कर दिया गया है through registered relinquishment deed. So chances are very remote कि वह सक्सेस प्राप्त करेगा।
बिल्कुल, आपने कहा कि मतलब सक्सेस पहले में तो अगर भाई ने छोटे भाई को प्रॉपर्टी दे दी है तो उसमें क्या कहते हैं कि फिर से सक्सीड होने के चांसेस नहीं हैं। और ऐसा बहुत बार देखा जाता है कि अगर बड़ा भाई संपन्न है तो छोटे भाई को दे देता है और अपना कहीं और जाके सेटल्ड हो जाता है। आ, सर, प्रॉपर्टी में किस किस तरह के विवाद होते हैं, आप अपनी केस स्टडी बताइए, क्योंकि आप हर दिन इस तरह के केस को देखते हैं, किस प्रकार के विवाद होते हैं और जब विवाद होते हैं तो सेटलमेंट किस किस प्रकार से देखे जा रहे हैं।
एक व्यक्ति की प्रॉपर्टी में, ठीक है, उसके जाने के बाद उसके एलार्ज वारिस हैं जो कि प्रॉपर्टी में हक लेंगे। अब एक केस यह भी था कि उस व्यक्ति के चार वारिस थे, जिनमें से एक वारिस दो शादी किए था। पहली शादी से उसने डाइवोर्स लिया जिससे उसके दो बच्चे थे, और दूसरी शादी उसकी कंटिन्यू रही। और उस प्रॉपर्टी में, उसके पिताजी की प्रॉपर्टी में, उसके पिताजी के जाने के बाद एक पार्टीशन का दावा होता है। अब सारे भाई पार्टी बनते हैं, दावा डिक्री होता है, सबका हक डिसाइड कर दिया जाता है कि एक तिहाई एक चौथाई जिसका जो है वह मिलेगा। लेकिन यह व्यक्ति जिसने दो शादियां की थी वह व्यक्ति ख़त्म हो जाता है, मर जाता है, ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन मर जाता है। तो जो उसकी आज की डेट की बीवी थी, यानी कि सेकंड वाइफ, उसके वाइफ, सेकंड वाइफ और उसके बच्चे, वह कहते हैं कि पहली वाइफ से जो बच्चे थे वह इसके हकदार नहीं है। लेकिन मैं ये बता देना चाहता हूँ, लेगेसी कभी भी टर्मिनेट नहीं होती। डाइवोर्स मियाँ बीवी का हुआ है, बच्चों का नहीं। बच्चे फिर भी लेगेसी ही अपनी प्राप्त करेंगे। उनका राइट टू पार्टीशन उस दिन एक्रू हो गया जिस दिन उनके पिताजी ख़त्म हो गए, और right to share in part property भी एक्रू हो गई जिस दिन उनके पिताजी गए। तो इसलिए वह फर्स्ट वाइफ से जो बच्चे थे वह भी क्लेम कर सकते हैं, वो भी legal एयर हैं। डाइवोर्स होने से उनका हक ख़त्म नहीं होता।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात बताई आपने कि डाइवोर्स होने से हक नहीं हो ख़त्म होता है और बच्चे अपना कानून में जाकर हक ले सकते हैं। दर्शकों, अगर आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी है, अगर आप इस विषय से कोई संबंधित जानकारी रखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप ईमेल भी कर सकते हैं। आने वाले अगले सेगमेंट में आपको इस परेशानी को हम ज़रूर उठाएंगे, आपके सवाल को उठाएंगे और सवाल का जवाब भी देंगे। तो कोई सवाल है तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और आप ईमेल भी कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप हमारे इस मंच पर आए और आपने बहुत महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा की संपत्ति विवाद को लेकर। कई बार तो ये देखा जाता है घरों में बहुत डिस्प्यूट्स होते हैं, लड़ाइयाँ भी हो जाती हैं और कोर्ट कचहरी तक ये मामले आते हैं, इसलिए इस विषय को हमने आज आज उठाया। चलते चलते मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आपके पास जो एक्सपीरियंस है, जो आपने देखा और लोगों को आप क्या एडवाइस देना चाहते हैं कि जब भी संपत्ति विवाद में कोई डिस्प्यूट्स ना हो और अगर होते हैं तो बहुत ही ईजिली शॉर्ट आउट हो जाएं।
बहुत ही एक बेसिक सी एडवाइस है। अपनी एडवांस स्टेज में किसी भी व्यक्ति जिसके पास कोई संपत्ति है, उसे बाय वे ऑफ विल या फिर किसी अन्य डॉक्यूमेंट, चाहे गिफ्ट हो, सेल हो, किसी और तरीके के ट्रांसफ़र डॉक्यूमेंट से ट्रांसफ़र करके या फिर विल छोड़ के ही जाना चाहिए। रीज़न बीइंग, वह व्यक्ति तो चला जाता है, बाद में विभिन्न विभिन्न प्रकार के डिस्प्यूट उत्पन्न होते हैं। एक इसी से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट चीज़ यह भी बताना चाहता हूँ, हिंदू सक्सेशन एक्ट में दो तरीके के क्लास दिए गए हैं legal हेयर से, क्लास वन और क्लास टू। एक हिंदू मेल के जाने के बाद क्लास वन हेयर्स को पहले हक दिया जाता है, जिसमें एक विशेष बात यह बताना चाहता हूँ, एक हिंदू मेल के पिताजी उसके क्लास वन legal हेयर नहीं है, वो क्लास टू legal हेयर है। क्लास वन legal हेयर को पहले प्राथमिकता दी जाती है और शेयर उनको दिया जाएगा जब अगर वह मौजूद हैं तो, अगर वह मौजूद नहीं है तो क्लास टू legal हेयर्स की बारी आएगी। तो यह बात भी सोच के चलनी चाहिए कि कोई हिंदू मेल अगर अपना प्रॉपर्टी डिस्पोज ऑफ करना चाहता है, उसे लगता है कि मैं एडवांस स्टेज में हूँ लाइफ के, तो उसे विल के ज़रिए या फिर किसी और तरीके से प्रॉपर्टी डिस्पोज ऑफ करनी चाहिए। प्रॉपर्टी के बारे में विल करनी चाहिए कि एटलीस्ट फ्यूचर में उसके वारिस जो हैं वह आपस में ना लड़े और कोई डिस्प्यूट, legal डिस्प्यूट ना उत्पन्न हो।
बहुत अच्छी बात आपने बताई, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप हमारे इस मंच पर आए और आपने दर्शकों को बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी और मुझे लगता है कि इस प्रोग्राम के माध्यम से बहुत से लोगों के जो मसले होंगे वो शॉर्ट आउट हो जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखा आपने दर्शकों की एडवोकेट गर्वित विनायक जी ने आप लोगों को बताया, समझाया किस प्रकार से अगर डिस्प्यूट्स फैमिली में होते हैं संपत्ति विवाद को लेकर तो उनको कैसे निपटान करना है, क्योंकि बहुत सारी परेशानियां देखी जाती हैं कि प्रॉपर्टी को लेकर भाई बहन में नहीं बनती है, भाई भाई में नहीं बनती है, माँ बाप में देखा जाता है डिस्प्यूट्स को लेकर बहुत बदलाव आ जाते हैं, कानून का दरवाज़ा खटखटाया जाता है, लंबो लंबे लंबे समय तक केस चलता है। तो किस प्रकार से कानून में प्रावधान है, कब कब डिस्प्यूट्स होते हैं, और मैंने आपको बताया कि सड़ने के हमेशा रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट पर ही कोई बात है अपनी लिख कर दें, प्लेन पेपर पर बात मान्य नहीं होती है। तो इन सारी बातों को ध्यान में रखना है। एक बार आपको फिर बता दूं, अगर आपको किसी प्रकार की कोई समस्या है इस टॉपिक से ले टॉपिक को लेकर, तो आप स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, आप ईमेल भी कर सकते हैं। आने वाले अगले अगले सेगमेंट में आपकी इस परेशानी को हम ज़रूर ज़रूर उठाएंगे और निदान देने की कोशिश करेंगे। और फिलहाल हमारे इस खास प्रोग्राम में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए CCN के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।